नमस्ते, मैं हूं अनुपमा और आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूं बहुत ही सिंपल तरीका जिससे कि मैंने जो मेरा पुराना Shoe rack था उसको थोड़ा रिन्यू किया है और बहुत ही सिंपल सा मेकओवर करने वाली हूँ। बहुत ज़्यादा मतलब ड्रामेटिक चेंज नहीं करने वाली हूँ क्योंकि उतना ड्रामेटिक चेंज मैं फिर मेंटेन भी नहीं कर पाऊँगी। तो ये मेरा Entryway है और ये जो Shoe rack है ये मैंने 200 का परचेज़ किया था लोकल मार्केट से। इसको फिर मैं बार बार पेंट करती हूँ, लेकिन ये बहुत ही आ, मतलब पुराना सा लगता है, तो इसको मैं पहले हटा रही हूँ। इसके ऊपर जो मैंने टाइल रखी है, एक्चुअली ये छोटा स्पेस है तो इसके ऊपर कुछ भी सामान रखती हूँ तो कई बार टाइल से नीचे गिर जाती है, तो इसलिए मैं टाइल को रिमूव करूँगी। और इसके अंदर जो भी ऑर्गेनाइजर्स रखे हैं उनको भी सोच रही हूँ थोड़ा चेंज करने का। तो पहले तो मैं इसको इसका मेकओवर करूँगी कि बिल्कुल एंटीक लगता है, जैसे लगता है कि एंटीक शॉप पे रखा हो। तो पहले इस वॉलपेपर लगाने से पहले इसको क्लीन करना ज़रूरी है, जिससे कि अगर धूल रह जाएगा तो फिर वो चिपकेगा नहीं। और जो वॉलपेपर मैं यूज़ करने वाली हूँ बहुत ही सस्ता यूज़ करने वाली हूँ, वो तो अभी आप देखेंगे ही। और ये वॉलपेपर आपको इजीली ऑनलाइन भी मिल जाएगा और लोकल मार्केट से लेना चाहें तो वो भी मिल जाएगा। पेंट शॉप पे मिल जाता है, लेकिन पेंट शॉप पे थोड़ी अच्छी क्वालिटी का मिलेगा। तो आपको इस पर अगर मतलब जो बहुत पुराने furniture हो तो उस पर ज़्यादा अच्छा लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो वैसे मैं लिंक दे दूँगी इन सब का भी, तो आप इस टाइप का यूज़ कर सकते हैं। और ये मतलब नीचे वाला पार्ट है वॉलपेपर का बचा हुआ पार्ट, तभी ये रोल बिल्कुल ऐसे निशान सा हो रहा है, तो ये थोड़ा मतलब पूरा रोल नहीं लगाया मैंने इसमें। और जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको पहले कट कर लीजिए, क्योंकि आप उसमें से फिर निकालेंगे ग्लू वाला स्टिकर तो फिर उसका भी निकल जाएगा, तो फिर उसको आप अलग चीज़ में यूज़ नहीं कर सकते। तो जो छोटे छोटे टुकड़े बचे हैं उनको भी मैं रख लूँगी, उनको किसी और चीज़ में, किसी और Diy में ही यूज़ कर लूँगी, क्योंकि पैसे लगे तो पूरा वसूल तो करना चाहिए। उसके बाद इसको जब हम लगाएंगे तो एक चीज़ का ध्यान रखना है, इस तरीके से थोड़ा थोड़ा लगा के फिर इसको जो स्टिकर वाला पेपर है वो नीचे से खींचना है, और एक साथ सारा स्टिकर जो नीचे वाला है वो नहीं निकालना है। इस तरीके से इसको प्रेस करते हुए जाना है जेंटली और इसको खींचना है। और ये मैंने इसको ऐसे हॉरिजॉन्टली रखा हुआ है अभी। और ये जो है Shoe rack ये अनइवन सा है, अनइवन प्लाई का, और इसलिए इसमें थोड़ा सा निशान जैसे आपको दिख रहे होंगे। नहीं तो अगर प्लेन furniture हो आपका, कोई कोई आयरन का furniture या कोई लकड़ी का ही हो, तो उस पर बहुत ईजिली वो हो जाता है, स्मूथ हो जाता है। और इसको आप चाहें तो जो छोटा वाला वाइपर होता है उससे भी प्रेस कर सकते हैं, बहुत ईजिली हो जाता है। तो आप जितनी अच्छी तरीके से लगाएंगे उतना ये रिंकल फ्री लगेगा। तो ये मुझे सबसे सस्ता और अच्छा जुगाड़ लगा। और यहाँ मैं इसको वाइट कलर में इसलिए रख रही हूँ ताकि थोड़ा सा आ, मतलब ये पहले भी वाइट कलर में ही था, ऑफ वाइट कलर का है ये, जिससे कि ये स्पेस छोटा है ऑलरेडी, तो बहुत ज़्यादा छोटा ना लगे, डार्क कलर नहीं कर रही हूँ।
और ये ऊपर वाली साइड पे मैंने लगाया, उसके बाद मैंने इधर भी साइ-, साइज़ के हिसाब से पहले कट कर लिया और इस तरीके से लगाया है। शेल्फ़ वगैरह पे लगाया है, अंदर की साइड और नहीं लगाया मैंने। अगर आप चाहें तो आप लगा सकते हैं, नहीं तो पेंट भी कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं ये लकड़ी कितनी, लकड़ी क्या है, ये प्लाई है, बहुत बुरी <laughs> कंडीशन में है। लेकिन पता नहीं मुझे ये क्यों पसंद आया। ये जो लोकल मार्केट होता है वहाँ पे मैंने ये ख़रीदा और ये ऐसे मतलब बहुत ही सस्ते प्लाई का बनाया था। उसके बाद मैं मतलब ये कई बार ऐसे बारिश में भी गीला हो जाता था, छत पे रख दिया था हमने, क्योंकि घर में इसको कोई देखना नहीं चाहता था। फिर मैंने इसको पेंट करा। मुझे ऐसी अजीबो-गरीब चीज़ें पसंद आती हैं जिनको <laughs> देख के लोगों को अच्छा ना लगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पे साइड साइड में भी पट्टियाँ काट ली हैं, तो उनको लगा रही हूँ। और ये जो पतली पतली जो साइड में एज पे जो बॉर्डर लगाने का, ये तो मेरा एक्सपीरियंस बहुत पुराना है, क्योंकि किचन में भी जो इस टाइप का लगा हुआ है सनमाइका लकड़ी वाला, वो मैंने ही लगाया था काट के, क्योंकि कारपेंटर काम कर रहा था, मुझे लग रहा था ये जल्दी क्यों नहीं कर रहा, तो फिर मैंने बहुत सारा लगाया। तो सनमाइका लगाने के लिए इसमें फेविकॉल लगाना पड़ता है, फिर ऊपर से टेप से चिपका सकते हैं आप जब तक वो चिपक जाए। उसके बाद इसको मैंने इस साइज़ का काटा है, आप चाहे तो मेज़र करके भी कर सकते हैं स्केल से, मैंने तो ऐसे ही काट लिया अंदाजे से। तो ये मैं मतलब इस पर लगाने की इतनी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन मैंने आगे की तरफ लगा दिया है ताकि थोड़ा सा ज़्यादा ही अच्छा लगे। एक्चुअली कमल जी तो बोल रहे थे कि इसको हटा दो, ये अच्छा नहीं लगता, तो लेकिन पता नहीं इसमें मेरी जान अटकी हुई है। तो ये Shoe rack मेरा ऑलमोस्ट नया हो चुका है, जो कि अब अच्छा लग रहा है। अब इसको कोई फेंकने के लिए नहीं बोलेगा, एटलीस्ट जब तक ये देखने में ऐसा लगेगा तो। तो चलिए अब हम बाकी की चीज़ों को थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। और ये सिलेंडर यहाँ पे बगल में आपको दिख रहा होगा, वो तो मुझे रखना ही पड़ेगा यहाँ पे। तो खैर मेरे पास ये ट्रे है, इसको मैं सोच रही हूँ कि रीपर्पस करूँ। और ये ट्रे काफ़ी बड़े साइज़ की है, मेरे पास स्टोर रूम में पड़ी थी। इसके ऊपर भी मैं वॉलपेपर लगा रही हूँ, आप चाहें तो कोई पेंट कर सकते हैं अगर आपके पास भी कोई पुराना ट्रे पड़ा हो, नहीं तो ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये स्टोर रूम में पड़ा था और पता नहीं मैंने क्यों ख़रीदा था। कई बार ऐसा होता है ना कि हम बस मार्केट जाते हैं, कुछ ख़रीदना होता है ख़रीद लेते हैं और बाद में पता ही नहीं चलता कि क्या करें उसका। तो मैंने सोचा <laughs> कि इसका ये यूज़ किया जाए। तो इसको मैं थोड़ा सा आ, मतलब एक जैसा इवन सा लुक देने के लिए ये वाला वॉलपेपर लगा रही हूँ, क्योंकि सामने की जो टाइल्स है मेरे जो Entryway पे वो इस कलर की हैं, तो ये टाइल के साथ मैच हो जाएगा, इसलिए मैं ये कलर यूज़ कर रही हूँ। और ये वाला थोड़ा अच्छी क्वालिटी का है वॉलपेपर, जो वाइट वाला ऑफ वाइट वाला लगाया है उससे। और उसको कभी भी आप लगाते हैं तो इस तरीके से निशान वगैरह लगा के कट कर सकते हैं। और इसमें आपको कोई इंजीनियरिंग की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ईजिली आपने देखा मैंने कैसे निशान लगाया है, कोई इंच टेप नहीं रखा, कुछ नहीं रखा, फटाफट निशान लगाया <laughs> फटाफट कट किया। और थोड़ा बहुत आगे पीछे होता भी है तो कौन यहाँ पे आपका एग्ज़ाम लेने जा रहा है, अपना घर है, अपनी मर्ज़ी करो। <laughs> तो इसको भी हमने इसी तरीके से धीरे धीरे स्टिक करते हुए फिर नीचे वाला स्टिकर निकालना है।
और इसको हम वॉल पे अगर लगाएंगे तो भी अच्छा लगेगा वॉलपेपर की तरह। तो खैर वो तो बाद की बात है, पहले तो मैं इस ट्रे को मैंने लगा लिया। उसके बाद ये जो कॉइन बॉक्स है, ये चाय पत्ती का डिब्बा था जिसको मैंने ब्लैक पेंट कर दिया क्योंकि मेरे पास ब्लैक पेंट ही था। तो अब मैं सोच रही हूँ उसके ऊपर ये लगा दूँ क्योंकि Entryway पे ब्लैक ब्लैक सा अजीब लगता है, तो मैंने सोचा कि इसको भी गोल्डन कर देती हूँ। वैसे भी दिवाली आने वाली है, सब कुछ गोल्ड गोल्ड रहेगा तो लक्ष्मी आएगी। तो खैर वो लक्ष्मी का तो पता नहीं, लेकिन इसको बॉक्स को मैं कवर कर लेती हूँ। इसके ऊपर मैंने जो स्पार्कल वाला शीट लगाया था, फोम शीट, उसको मैंने हटा दिया है और ये कुछ इस टाइप का है। और इसमें साइड में कट मैं इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि ये बॉक्स मैंने पूरे पे लगाया है टिप, तो ओपन करूँगी तो साइड वाला जो हिस्सा है वो इसके साथ चिपक ना जाए, तो इस तरीके से मैंने लगाया है। बिल्कुल सिंपल और शॉर्ट जुगाड़ करती हूँ मैं। तो ये हो चुका है मेरा कॉइन बॉक्स रेडी। और इस पर भी निशान लगाने के लिए मैंने पूरा बॉक्स ही इसके ऊपर डाल डाल के निशान लगाया है, कोई स्केल नहीं रखा है। तो बस ये हमारा बॉक्स बन के रेडी हो गया। और नीचे की साइड आप देख सकते हैं वो चाय पत्ती का डिब्बा था। उसके बाद ये आइसक्रीम बॉक्स है, तो इसको भी मैंने ऊपर इस टाइप का ये लगा दिया है वॉलपेपर, जिससे थोड़ा सा देखने में इसकी लुक अच्छी आ जाए और ऐसा लगा कि लगे कि हमने ये डब्बा ख़रीदा है अलग से, आइसक्रीम का बॉक्स नहीं है। तो ये डब्बा बनके हमारा तैयार हो गया है। उसके बाद थोड़े और कारनामे कर लेते हैं। उसके बाद बचा हुआ ये मेरे पास एक प्लेट थी जो मैं Diy के लिए भी कुछ सामान वगैरह ला के रखती हूँ, जो मतलब कुछ कुछ बनाना होता है उसके लिए। तो ये सस्ती वाली प्लेट है, ये दस या पंद्रह रुपए की मैंने ली थी, मतलब ये आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए ही आती है, है तो मजबूत प्लास्टिक की है। तो इसके ऊपर भी मैंने वॉलपेपर लगाया है जिससे कि थोड़ा सा देखने में अच्छी लुक आए। और ये वाटरप्रूफ वॉलपेपर है, तो ये भी टेंशन की ज़रूरत नहीं है कि ख़राब हो जाएगा। और इसको मैं प्लांटर स्टैंड या नहीं, स्टैंड नहीं, नीचे जो प्लेट होती है प्लांटर के, वो लगाने वाली हूँ, वो बनाने वाली हूँ। तो सब चीज़ें मेरी बन के रेडी हो गई हैं। और यहाँ पे मैंने ये ट्रे रखी है जो कि थोड़ी स्पेशियस है, इसमें आप सामान रख सकते हैं, जैसे कि हमारा कहीं बाहर से आते हैं, चाबी रखनी हो, मास्क रखना हो, और भी बहुत सारी चीज़ें। और इसमें कुछ आ, मतलब सिक्के का डिब्बा मैंने ऐसे रखा है और इसमें कुछ पर्चियाँ हैं जो कि इसमें शायद आ, मेरे हस्बैंड की काम की हैं, किसी किसी के फ़ोन नंबर हैं जो हैंडी चाहिए होते हैं, वो रखे हैं मैंने, वो उनको मैं बोल दूँगी निकाल लेंगे, क्योंकि मेरे पास इतना दिमाग नहीं है कि मैं उसमें छाँटूँ जाके कागज़। और उसके बाद ये एक्स्ट्रा मास्क, क्योंकि कई बार हमें जल्दी में कहीं जाना होता है तो उसके लिए, या कोई आए तो फिर उनको अगर मास्क चाहिए हो तो इसको मैं नीचे रखूँगी अभी। और ये छोटा सा ग्रीन कलर Entryway पे, और ये सैनिटाइज़र इसको मैंने छुपा दिया है <laughs> यहाँ पे। और ये मैं कटलरी ट्रे यूज़ कर रही हूँ जो शू ब्रश, पॉलिश वगैरह इन सब के लिए। और ये कुछ एक्स्ट्रा सामान जैसे ये कॉकरोच वाला जेल और ग्लू या पता नहीं जो भी चीज़ें, इसको अंदर की तरफ डाल के मैंने इस तरीके से रखा है। और ये लॉक एंड की कीज़ नहीं, लॉक रखा है, लॉक कीज़ तो अंदर रख दी है। और इस बॉक्स को मैं इसके ऊपर रख रही हूँ, ये बंद बॉक्स है तो इसमें ये टेंशन नहीं है कि मास्क गंदा हो जाएगा।
उसके बाद सिलेंडर रखना यहाँ पे मेरी मजबूरी है, क्योंकि ऊपर वाले फ्लोर पे अगर मैं रखूँगी तो बार बार लाना पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए मैंने ये प्लेट डाल के यहाँ प्लांट डाल दिया। और ये ओपन Shoe rack जो है, ये इस पर हम अपने जो डेली यूज़ के चप्पल जूते हैं बस वही रखते हैं, या बाहर से कहीं से आए तो वो रखे खोल के, या कोई अगर बाहर से आया वो रखते हैं। और ये मैंने ऑर्गेनाइज़र यूज़ किया है इस टाइप का स्पेस डिवाइडर, जो कि कम जगह में ज़्यादा शूज़ रख सकते हैं। और इधर जो बंद वाला Shoe rack है उसके ऊपर ये प्लांट मैंने डाला है, और ये प्लांट मुझे काफ़ी पसंद आया है, ये मैंने ऑनलाइन मंगाया है। तो ये मेरा यहाँ तक तो हो चुका कंप्लीट। उसके बाद ये हुक्स मैं लगाने वाली हूँ, और मैंने ट्रांसपेरेंट इसलिए नहीं यूज़ किए क्योंकि ट्रांसपेरेंट दिखाई नहीं देते किसी को, और फिर वो मास्क कोई भी आता है तो मास्क टांगने के लिए वो ढूंढते रहते हैं जगह, तो मैंने कहा ये हुक टांग देती हूँ, ये तो आजकल सबकी ज़रूरत बन चुकी है। तो ये मेरा Entryway मैंने जो भी चेंज किया है ये रहा, और बहुत ज़्यादा चेंज मैंने नहीं किया है। एक तो ये टाइल है, इसके ऊपर मैं कुछ कील वगैरह नहीं लगा सकती, और ज़्यादा पेंटिंग सीनरी मुझे पसंद भी नहीं है, क्योंकि वो ज़्यादा चीज़ें लगा दो फिर उसको पोंछते रहो पोंछते रहो। और प्लांट्स वगैरह मैंने इधर डाल दिए हैं जिससे कि थोड़ा सा ठीक लग रहा है। और सिलेंडर यहाँ पे मैं इसलिए नहीं हटा रही क्योंकि मुझे हैंडी चाहिए होता है सिलेंडर। तो यही है ओवरऑल Entryway के लुक। और इसमें अगर मैं कुछ सीनरी या कुछ लगा देती राइट साइड पे थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता, लेकिन एनीवेज़ अब मैं ड्रिल नहीं करवाने वाली हूँ। तो यही था आज का वीडियो। I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और सभी प्रोडक्ट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर सकते हैं। मिलती हूँ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।